तो देखते हैं हाँ पर question number 14 में हमसे क्या पूछा गया है अग converging lens of focal length 5 cm is placed at a distance of 20 cm from my screen तो यहाँ पर focal length हमें कितने रखा है 5 cm lens कौन सा है converging इसका मतलब यहाँ पर convex lens है और जो यहाँ पर distance दिरखे वो यहाँ पर कितने रखे 20 cm distance किसी दरखे है? screen से दूरी दरखे है क्या दरखे है यहाँ पर जो lens और screen के दूरी है वो यहाँ पर कितने 20 cm इस इसमें मतलब जहांपर हमारी image बनेगे तो हम यहाँ पर actually कैसकते जो image distance होगे वो हमारी यहाँ पर क्या होगे? 20 cm होगे पूछा क्या गया यहां पर How far from the lens should an object be placed so as to form its real image on the screen हमें यहां पर object को lens से कितनी दूरी पर रखना पड़ेगा कि हमें यहां पर real image मिले कहां पर screen पर जो की 20 cm की दूरी पर रखा गया है तो करते हैं यहां पर इसको solve तो देखते हैं यहां पर हमें क्या क्या given है तो सबसे पहले हैं यहां पर focal length given है f equal to plus का 5 cm तो यहां पर convex lens के लिए हम यहां पर क्या लेते हैं focal length positive का लेते हैं और जो image distance है वो यहां पर क्या होगी plus की 20 cm क्योंकि image हमारी यहां पर क्या real image बन रही है इसका मतलब यहां पर जो image बनेगी वो यहां पर lens के right side बनेगी और क्या बनेगी? उल्टी बनेगी inverted ठीक है तो यहां पर हमें निकालना क्या था हमें यहां पर object distance निकालनी थी तो हमें यहां पर u निकालना है तो u निकालने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे lens formula का use करेंगे तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ using lens formula तो lens formula आपको यहाँ पर पता होना चाहिए तो lens formula यहाँ पर क्या होता है 1 upon v minus 1 upon u equal to 1 upon f v हमारे हम इपर image distance u हमारे यहाँ पर object distance f हमारे यहाँ पर focal length तो v हमारे यहाँ पर positive में तो 1 upon 20 u हमें यहाँ निकालना है focal length हमें यहाँ पर किते रखा है 1 upon 5 5 फाइब कि 5 है इसको फिर्द फॉर्दर सोल करें तो यहां पर कितना हो जागा 1 reden ट्वंटी माइनस में अपॉर्डबड वन अपॉंट सब्सक्रांइब इंक्यों ट्रैंस्य Julie को अगर में यहां पे left side transpose करूं गा तो यहां पर negative हो जाएगा और minus का one upon you को right side transpose करूँगा तो यह हमारा यहाँ पर positive का हो जाएगा further solve करेंगे तो यहाँ पर L से हमारा कितना हैगा 20 आएगा and one minus five four is a twenty equal to one upon you तो यहाँ पर कितना हागे हमारा minus three upon twenty equal to one upon you cross multiply करेंगे तो you equal to यहाँ पर कितना हो जाएगा minus का twenty by three हो जाएगा अगर मैं यहाँ पर इसको डिवाइट करता हूँ twenty को three से तो कितना हैगा 3618 फिर बचा कितना हमारा यहाँ पर two point लगा के zero ले सकते हैं 3618 तो यह हमारा यहाँ पर क्या होगा six point six six centimeter हो जाएगा तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ इसका मतलब जो object की दूरी होगी वो यहाँ पर कितनी होगी six point six six centimeter की दूरी भी होगी जब ही जाके हमें यहाँ पर क्या मिलेगा real image मिलेगा जो की 20 centimeter की दूरी पर बनेगा और वो भी उल्टा तो होग आपको यह वाला समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं अपने next question के तरफ